अगर आपने Google affiliate में अपना account create करके रखा हुआ है और affiliate के थुरू दोस्तों आप Amazon के जो भी product है उसका जो भी product का link है अगर आप copy नहीं कर पा रहे हैं लिंक को generate नहीं कर पा रहे हैं तो कैसे generate करके copy करके share कीजेगा वो आपको इस वीडियो में clear होने वाला है सबसे पिले तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते है और यहाँ पर आप देखे तो product पर click करते हैं तो click करने बाद दोस्तों आपको यहाँ पर product सो हो जाएगा पर यहाँ पर आपको link copy का option देखने मिलेगा direct आपको यहाँ पर share का option मिल जाता है पर यहाँ पर share पर click करते है तो यहाँ प पर यह आपका affiliate वाला link नहीं होगा इससे आपको को भी revenue नहीं आएगा तो इसके लिए आप simply क्या करना है आपको affiliate वाला जो link होता है उसको generate करके आपको copy करना है इसके लिए आप क्या करें Google Chrome को open करें और यहाँ पे आपको online Amazon shopping application को search करके Amazon application में आपको यहाँ से login कर लेना है और login कीज़ेगा इस परकार का interface यहाँ पे देखने मिलेगा और उसके लावँ यहाँ पे काफी सारे product मिल जाएके किसी भी product पे आप click कीज़ेगा तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी आपको यहाँ पे product तो सो हो रहा है पर इसका link आपको यहाँ पे सो नहीं हो रहागा तो आपको यहाँ पे link का option यहाँ पे देखने मिलेगा फिलाल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ देखे यहाँ पे get link वाला option यहाँ पे आ चुका है देन उसके बाद दोस्तों यहाँ पे get link पे जैसे click कीज़ेगा तो यह product का link आपको यहाँ पे सो जाएगा और इस सभी product का link अगर आप copy करना चाते है तो get link में आपको click करना है और get link में click करना दोस्तों इस पे आपको link पे tap करना है copy पे click करना है देन उसके बाद दोस्तों कहीं पे भी आप यहाँ पे share करना चाते है वो दोस्तों आप यहाँ पे link को यहाँ पे share कर सकते है मैं आपको दिख न्यू बनेगा तो